Play store का password kaise change kare? हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से एक न्यू video में। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को batane wala hu, अगर दोस्तों आप अपने Play Store का password को चेंज करना चाहते हैं लेकिन आपको पता नहीं है कि Play Store का password kaise change किया जाता है, कहां से हम चेंज कर सकते हैं, वो भी दोस्तों बिना ओल्ड password को डाले, इस video को बिल्कुल ध्यान से देखिए। इस video के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में batane wala hu. तो दोस्तों चलिए video शुरू करते हैं। तो Play Store का password को चेंज करना बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल तरीका है जिसकी मदद से आप अपने Play Store का password को चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले Play Store का password change करने के लिए आपको अपने Play Store को खोल लेना है, यानी ओपन कर लेना है। जैसे ही ओपन कर लेते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है। इसके बाद आपको ऊपर में यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा लोगो, आपको इस लोगो पे क्लिक कर देना है। लोगो पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गूगल अकाउंट का। आपको इस गूगल अकाउंट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। गूगल अकाउंट के बटन पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का आपको पेज मिलता है। इसके बाद यहाँ पे आपको ढेर सारा ऑप्शन मिल जाता है। अब यहाँ पे देखेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पर्सनल इन्फो का, तो आपको इस पर्सनल इन्फो के बटन पे क्लिक करना है। पर्सनल इन्फो के बटन पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपको नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल कर देना है, ठीक है। नीचे स्क्रॉल करेंगे ना तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा password का, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको इस password वाले बटन पे क्लिक कर देना है। Password के बटन पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हैं ना तो यहाँ पर आपके सामने आपका पुराना वाला password डालने का ऑप्शन आ जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। लेकिन मुझे क्या है कि मेरा जो है पुराना वाला password पता नहीं है, तो हम कैसे कर सकते हैं। इसके लिए आपको फॉरगेट वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा नीचे में, फॉरगेट password का। आपको इस फॉरगेट password वाले बटन पे क्लिक कर देना है। फॉरगेट password के बटन पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पर लिखा जाता है योर फिंगरप्रिंट, फेस और स्क्रीन लॉक। तो आपने अपने मोबाइल में जो भी लॉक लगाया हुआ है, फेस लॉक लगाया हो या फिर फिंगरप्रिंट या फिर दोस्तों स्क्रीन लॉक, जो भी लगाया है आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और उस लॉक को यहाँ पे डाल देना है। तो मैं फिंगरप्रिंट लगाया हूँ तो मैं फिंगरप्रिंट यहाँ पे टच कर देता हूँ, तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट ले लिया। इसके बाद अब यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पर आपके सामने न्यू password डालने का ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इन दोनों में आपको नया password को डाल देना है। जो भी नया password बनाना चाहते हैं उसे आप यहाँ पर डाल दीजिए। तो हमने यहाँ पर दोनों में नया password को डाल दिया है। इसके बाद आपको चेंज password के बटन पे क्लिक कर देना है। चेंज password के बटन पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पर फिर चेंज password का बटन आएगा, आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही चेंज password के बटन पे आप क्लिक करते हैं तो नीचे में लिख कर आता है your password has been changes successfully. तो यहाँ पर जो आपका password था वो यहाँ पर चेंज हो चुका है। इसके बाद आपको गेट स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। तो फाइनली दोस्तों आपका जो password है वो यहाँ पे चेंज हो गया। एंड इस तरीके से आप भी यहाँ पर जो है अपने यहाँ पे Play Store का password को चेंज कर सकते हैं। एंड video कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। Video को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।